Hello everyone, welcome back to my channel. आप सबको मेरी तरफ से रमज़ान बहुत बहुत मुबारक। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ एक iftar स्पेशल dessert recipe. ये है chocolate covered dates और इसे मैंने स्टफ्ड किया है आलमंड्स के साथ। ये बहुत डिलीशियस लगते हैं और अगर रोज़ा आप इसके साथ छोड़ोगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा। तो चलिए देखते हैं इसकी रेसिपी। तो सबसे पहले हम लोग लेंगे dates. मैंने यहाँ पे एट dates लिए हैं बड़े वाले साइज़ के। फिर यहाँ पे मैं कुछ नट्स ले रही हूँ, जैसे कि पिस्ता हो गया और आलमंड्स, उनको मैंने कट कर लिया है छोटे-छोटे टुकड़ों में। और ये है आलमंड स्टफिंग के लिए। इसके अलावा आप काजू या वॉलनट्स भी ले सकते हैं। और ये डार्क chocolate ली है मैंने 150 ग्राम्स, तो इतनी हमें चाहिए रहेगी। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग की dates को बीच में से कट कर लेंगे और इनकी सीड्स निकाल लेंगे। एक साथ सारी dates की आप सीड्स पहले निकाल लीजिए, तो ये फर्स्ट स्टेप हमारा यहीं पे कंप्लीट हो जाएगा। फिर मैं ले रही हूँ यहाँ पे ये डार्क chocolate. डार्क chocolate को मैंने माइक्रोवेव कर लिया है और इसे मेल्ट कर लिया है थर्टी सेकेंड्स के अंदर। अब हम लोग हमारी dates के अंदर अंदर स्टफिंग करेंगे। यहाँ पे मैं आलमंड्स ले रही हूँ, जैसे मैंने पहले बताया, आप यहाँ पे काजू या वॉलनट्स भी ले सकते हैं, पिस्ता ले सकते हैं, एनीथिंग ऑफ योर चॉइस, या फिर इसमें आप लिक्विड chocolate भी डाल सकते हैं। तो ये हो गया। इसके बाद हम लोग स्क्रूअर में पहले इस तरह से dates के अंदर इसको इंसर्ट करेंगे ताकि जो चीज़ है वो इजी हो जाए और ज़्यादा मैसी ना हो। और बस इसको हमारी मेल्टेड chocolate में डिप करना है अच्छे से, एकदम आराम से। और फिर आपको इसे निकाल लेना है बटर पेपर पे। फिर तभी जब ये मेल्टेड फॉर्म में है उस पर आप नट्स लगा दीजिए अपनी चॉइस के। फिर ये सेकंड स्टेप भी मैं सेम कर रही हूँ। फिर एक बार आपकी सारी chocolate कोटिंग और टॉपिंग लगाना हो जाए तो फिर आपको 15 मिनट्स के लिए इसे फ्रिज में रखनी है। 15 मिनट्स बाद आपको इस तरह से ये दिखेगी, एकदम फॉर्म हो चुकी है कड़क सी। और फिर आपको एकदम आराम से ये जो स्क्रूअर है इसमें से निकालने हैं। और अगर आसपास कुछ chocolate लगा लगी हुई हो तो वो आप नाइफ्स के थ्रू उसे क्लीन कर सकते हैं। तो ये हमारी जो एक डेट है वो रेडी हो गई है और इसे मैं आप कपकेक में निकाल लेती हूँ। कपकेक लाइनर में थोड़े से ब्यूटीफुल लगते हैं तो इसलिए मैं इसमें रख रही हूँ। और ये लीजिए हमारे पूरे आठ dates जो है chocolate coated और नट्स कवर्ड रेडी हो गए हैं, assorted dates. इसे मैं डिश आउट कर लेती हूँ ब्यूटीफुली और इसमें बस थोड़े से स्प्रिंकल कर रही हूँ मैं ड्राइड पेटल्स। और ये लीजिए रेडी हो गए हैं हमारे dates. इसे सर्व करिए आप अपनी फैमिली को या आप गिफ्ट कर सकते हैं आपके लव्ड वंस को रमज़ान में। बहुत ही यूनिक सा एक गिफ्ट रहेगा, specially handmade by you. So कैसी लगी आपको रेसिपी ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, share with your friends and family and don't forget to subscribe to my channel. चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.